नमस्कार लीड इंडिया नियूज में आपका स्वागत है करीबन एक साल पहले प्रयाग राज में अखिल भारतिय अखाड़ा परिशत के अध्यक्षत महंत नरेंदर गिरी की संदिग्ध परिस्तितियों में मौत हुई थी पहली नजर में ये आत्मात्या प्रतीत हो रही थी कमरे में एक सुसाइड नोट भी मिला था इसके बाद इस कमरे को सी बी आई ने सील कर दिया था इसी में महंत नरेंदर गिरी रहते भी थे अब एक साल बाद पुलिस और मजिस्ट्रेट की उपस्थिती में इनका कमरा खोला गया सूत्रों के मताबिक कमरे से करीबन तीन करोण नकद तेहरा कार्तूस मिले इसके अलावा जमीन के कागजात और दस कुइंटल देसी घी भी मिला सूत्रों के मताबिक नगत से भरे दो बैक उस पलंग के डौर से मिले जिस पर वो सोते थे गौर्तलब है की महंत नरेंदर गिरी की मौत के चार दिन बाद फुलिस ने पांच लोगों की उपस्थिती में इस कमरे को सील कर दिया था महंत नरेंदर गिरी के बाद मत के वर्तमान उत्तरा अधिकारी बलवीर गिरी ने इलाबाद हाई कोट में याचिका दायर कर कहा की मत की जो भी संपत्ती या नगत केस से जुड़ा नहीं है उसे मत को लोटाया जाए इसे याचिका पर इलाबाध हाई कोट ने महंद नरेंदर गिरी के कक्ष को खोलने का निर्देश दिया कमरा पुलिस, मजिस्ट्रेट, बैंक अधिकारी और उन गवाहों की उपस्थिती में खोला गया जो कमरा सील करते वक्त मौजूद थे हलांकि महंद बलबीर गिरी ने कमरे से इतना ज्यादा नकद मिलने की बात से इंकार किया है गौरतलब है कि महंद नरेंदर गिरी की मौत का रहसे अभी भी नहीं सुलजा है पिछले साल सितंबर 2021 में बागंबरी मठ में उनका शव पंखे से लटका मिला था कमरे में एक सुसाइड नोट भी मिला था जिसमें बड़े हनमान मंदिर के पुजारी आध्य तिवारी और उनके पुत्र संदीप तिवारी और उनके शिष्य आनंदगिरी का नाम लिखा था उन्होंने अपने शिशे आनंद गिरी पर गंभीर आरोप लगाए थे जिससे उनका विवाद चल रहा था फिलहाल ये तीनों जेल में हैं इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन प्रेस करना ना भूदें